नमस्ते, myself doctor sandeepdongre from the Ashtanga Institute of Yoga and Naturopathy. Welcome everyone once again to this uh, video series of constipation. जैसे आप सब जानते हैं कि हम अलग-अलग टॉपिक्स पे वीडियोस बनाते हैं uh, सब आप सब लोगों के लिए। तो अभी हम जो सीरीज़ बनाने वाले हैं वो है constipation की, की। तो आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं constipation क्या है, उसके सिम्टम्स क्या है, उसके उपाय क्या है और massage किस तरह से हम लोग इसके लिए यूज कर सकते हैं। ठीक है, तो constipation जिसे मलावरोध, बद्धकोष्ठता या कब्ज भी कहा जाता है। चलिए अब देखते हैं हम लोग constipation के सिम्टम्स क्या है। तो पेट खाली ना होना, पेट खाली करने के लिए जोर लगाना, मुंह में छाले आना, मुंह से दुर्गंधी आना, पेट में क्रैम्प्स आना, दिन भर आलस जैसे बने रहना, ये कुछ इसके सिम्टम्स है। अब देखते हैं कि ये क्यों होता है। सबसे पहले लेस वाटर इंटेक, पानी की मात्रा सही नहीं होना, कम पानी पीना, wrong food habits, wrong lifestyle, गलत खाना खाना, गलत वक्त पे खाना खाना, ये मेन रीजंस है। फिर फाइब्रस फूड्स की कमी रहना और कुछ मेडिसिन जैसे आयरन सप्लीमेंट्स होते हैं उसकी वजह से भी constipation हो सकता है। चलिए अभी इसके बाद हम प्रैक्टिकल्स में जाते हैं, देखते हैं कि massage कैसे करना है। तो चलिए अब देखते हैं massage कैसे करना है constipation के लिए। लेकिन हम massage करने से पहले देखते हैं, बाजू में देखिए कि डाइजेस्टिव सिस्टम कैसे होता है। जैसे आप ये बाजू के डायग्राम में देख रहे हैं, अपनी डाइजेस्टिव सिस्टम शुरू होती है मुंह से, फिर आता है फूड पाइप, बीच में स्टमक आती है, small intestine, large intestine, rectum और फिर एनस। तो मुंह से लेके एनस तक पूरी डाइजेस्टिव सिस्टम फैली हुई है। जब आप खाना खाते हैं तो मुंह में जब आप निवाला डालते हैं तो उसको चबाइए, उसमें सलाइवा मिक्स होने दीजिए, 20 से 25 बार उसको अच्छी तरह से चबाइए, फिर खाने को आने दीजिए अपने फूड पाइप में, जिसे इसोफेगस कहा जाता है, और उसके बाद खाना आएगा आपके स्टमक में। ये आपके फिस्ट इतनी जो स्टमक होती है यहां पर, वहां पर खाना आता है, कुछ घंटे वहीं पर रहता है, वहां पर फर्दर डाइजेस्टिव सिस्टम का जो प्रोसेसिंग है वो होता है। वहां से फिर लोअर, अ, आपके स्मॉल इंटेस्टाइन में जाता है खाना। स्मॉल इंटेस्टाइन में पहले उसकी डाइजेशन प्रोसेस यूज होती है, न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब किए जाते हैं, और फिर वहां से लार्ज इंटेस्टाइन जो पेट के थोड़े से ये बाजू में है, ascending colon, transverse colon, descending colon, rectum and then anus. इस तरह का ये जर्नी होता है। तो आपको अभी ये सिस्टम समझ गया है। चलिए एक्चुअल देखते हैं हम massage कैसे करना है। तो massage करने के लिए आप कोई भी आपका फेवरेट Massage ऑयल लीजिए, कोई भी ऑयल जो आपको पसंद है, या फिर Massage ऑयल स्पेसिफिक आप ला सकते हैं दुकान से। उसके बाद नेवल एरिया से हम स्टार्ट करेंगे, वहां पर थोड़ा सा आपको ऑयल डालना है नेवल रीजन में। उसके बाद हल्के हाथों से माइल्ड एंड मॉडरेट जिसे हम लोग कहेंगे, आपको सर्कुलर मोशन में नेवल के रीजन में पहले आपको सर्कुलर मोशंस करने हैं, माइल्ड एंड मॉडरेट। अभी याद रखिए इसकी मूवमेंट जो है वो क्लॉकवाइज मूवमेंट होनी चाहिए। फिर ऐसे हल्के हाथों से आपको Massage करना है, हल्के हाथों से करते रहिए, ज़्यादा प्रेशर नहीं देना है। और ये जिस तरह से मैंने हाथों का कप किया हुआ है उस तरह से ऐसे कप दे के आपको ये Massage करना है। आठ से दस बार करेंगे। उसके बाद नेवल के अराउंड का ये जो रीजन है, स्मॉल इंटेस्टाइन का रीजन है, उसे हम फिर एक बार Massage शुरू करेंगे। मैंने आपको बताया मूवमेंट कैसे होनी चाहिए, क्लॉकवाइज होनी चाहिए मूवमेंट, सर्कुलर मोशन में करना है, माइल्ड टू मॉडरेट प्रेशर देना है, ज़्यादा प्रेशर मत दीजिए। और जिनको Constipation है उनको अभी आप धीरे धीरे से आठ से दस बार एक ही जगह पर करेंगे, तीन से दस बार। अगर किसी को ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है तो थोड़ा सा ज़्यादा देर करना है, वरना तीन चार बार भी ठीक है। ऐसे मूवमेंट करते करते आपको पूरा स्मॉल इंटेस्टाइन का जो एरिया है वो कवर करना है। पाँच से छः मिनट लग जाएंगे आपको इस पूरे प्रोसेस में। अभी मैं आपको पूरा नहीं दिखा रहा हूं। ये होने के बाद पाँच से छः मिनट और हर जगह पर आपको ये आठ से दस मिनट करना है। इसके बाद हम आएंगे लार्ज इंटेस्टाइन में। लार्ज इंटेस्टाइन का एरिया जैसे मैंने बताया था, ये यहाँ पर, ये प्यूबिक बोन से थोड़ा साइड में रिब केज का जो एंड है यहाँ पर, वहां तक ये होता है असेंडिंग कोलन, फिर ये आता है ट्रांसवर्स कोलन और फिर आता है डिसेंडिंग कोलन। तो हमें इसी तरह से करना है। फिर थोड़ा सा ये रेक्टम के साइड में प्रेशर देना है। वापस एक बार मैं ऑयल ले रहा हूं, फिर असेंडिंग कोलन को। चलिए अब हम देखते हैं लार्ज इंटेस्टाइन का Massage कैसे करना है। तो जैसे आपको पता है, ये हमने ऑलरेडी डिस्कस किया, यहाँ पर असेंडिंग कोलन है, ये ट्रांसवर्स कोलन है और ये नीचे जो जाता है डिसेंडिंग कोलन, और फिर थोड़ा सा अंदर की साइड में जो रेक्टम। तो हम लोग अभी शुरू करते हैं असेंडिंग कोलन से। वंस अगेन अच्छी तरह से Massage ऑयल लीजिए आपका फेवरेट, और circular motion moving towards upwards क्लॉकवाइज मूवमेंट्स धीरे धीरे एट टू टेन टाइम्स, थोड़ा सा प्रेशर देके, जिसको प्रेशर दे रहे हैं उसको पूछना है प्रेशर ज़्यादा है क्या, बहुत लाइट प्रेशर भी ठीक नहीं है, बहुत हेवी प्रेशर भी अच्छा नहीं है। सो, ये करने के बाद फिर आपको अपवर्ड मूवमेंट हाथों से ऐसे पुश करना है ताकि अंदर जो भी कुछ वेस्टेज मटेरियल है we are moving it upwards in the ascending colon. उसके बाद आएगा डिसेंडिंग कोलन, ट्रांसवर्स कोलन। यहां पर अगेन सर्कुलेटरी मोशंस दोनों हाथों से भी कर सकते हैं, क्लॉकवाइज मूवमेंट करने हैं कंप्लीट ट्रांसवर्स कोलन को eight to ten times. And once that is done then उसको सीधे ऐसे पुश करना है राइट से लेफ्ट साइड में, again eight to ten times. And once this is done फिर हम, हम आएंगे डिसेंडिंग कॉलन, जहां पर आपको नीचे की तरफ जाना है धीरे धीरे circular motions once again. Now I am not showing eight to ten times, but you have to do that eight to ten times. And once this is done, downward movement of your hands. So what you are basically done is you are moving that wastage material downwards towards rectum now. ठीक है, इसके बाद थोड़ा सा देन डिसेंडिंग कोलन से रेक्टम की तरफ मूवमेंट, सर्कुलेटरी मूवमेंट्स इस तरह से। फिर एक बार मैं रिवाइज करता हूं, हमने पहले सर्कुलेटरी मोशन किए, फिर स्मॉल इंटेस्टाइन को अच्छी तरह से हमने massage किया है, उसके बाद हम आए लार्ज इंटेस्टाइन पे, पहले ये ऊपर, फिर ऐसे सीधा हॉरिजॉन्टल, फिर नीचे की तरफ and then towards rectum. So ये कंप्लीट प्रोसेस आपको टेन टू फिफ्टीन मिनट्स करनी है and, uh, pressure has to be mild to moderate, जैसे मैंने पहले भी बता चुका हूं। And I hope this video will be very useful to anyone who is having constipation. ये आप खुद भी कर सकते हैं, किसी से करवा के भी ले सकते हैं massage, and I am pretty sure it will help you for your constipation issue. Thank you so much. If you like this video, please share, subscribe and share with all your friends and families. Thank you.